अस्सलाम वालेकुम, welcome to Nabisath kitchen and vlogs. तो आज हम हमारे चैनल पर बनाने वाले हैं मूंग और आलू मेथी का सालन या फिर करी। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी रेसिपी, बैंगलोर स्टाइल मूंग की कड़ी है ये। आप लोग मूंग की कड़ी नहीं, मूंग का सालन बहुत मज़ेदार है, तो आप रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक मिक्सर जार ले लिया है। अब मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ ऑनियन रफली चॉप कर लिया है, इसको मैं इसमें ऐड कर लूँगी। और फिर मैं ऐड करूँगी इसमें एक मुट्ठी हरा धनिया यानी कि कोरिएंडर लीव्स। और अब मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा चकला और लौंग यानी कि सिनेमन स्टिक और कार्डमम। तो अब इसको थोड़ा सा वाटर ऐड करके मैंने ग्राइंड कर लूँगी। अब मैंने फ्लेम ऑन करके प्रेशर कुकर रख के hundred M hundred M L oil add कर लिया है। ऑयल को थोड़ा हम गर्म होने देते हैं, तो थोड़ी देर हम इसको ऑयल को गर्म होने देते हैं। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियोस को वॉच कीजिए, शेयर कीजिए। बहुत से लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। खीमा और बताती हूँ मैं। देखिए मैंने ऑयल जो है गर्म हो चुका है, तो मैंने मीडियम साइज़ एक ऑनियन को बारीक चॉप करके इसमें ऐड कर लिया है। तो इसको हम थोड़ी देर भूनेंगे, ज़्यादा ब्राउन नहीं करूँगी, ऑनियन को जलने नहीं देना है। मीडियम थोड़ी देर हम इसको ब्राउन करेंगे। ब्राउन होने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारे next ingredients. One tablespoon red chilli powder, two tablespoon one and half tablespoon coriander powder, half teaspoon garam masala powder and half teaspoon turmeric powder यानी कि हल्दी पाउडर। सारे मसालों को फ्लेम को स्लो करके हमने भून लिया है। Two tablespoon ginger garlic paste मैं इसमें ऐड कर लिया है, इसको भी मैं भून रही हूँ। और अब हम ऐड करेंगे जो मसाला हमने ग्राइंड किया था, ऑनियन, कोरिएंडर लीव्स और गरम मसाले डाल के, तो इसको भी हम इसमें ऐड करके भूनेंगे। तो इसकी रॉ स्मेल जाए तक हम इसको भूनेंगे। देखिए हमारा मसाला जो है अच्छे से भुन रहा है। वो उसी जार में मैंने थोड़ा सा वाटर ऐड करके डाल लिया है। तो अब हम इसको थोड़ी देर भूनेंगे। तो मैंने कीमा और मटर की सब्ज़ी अपलोड की थी, इतनी मज़ेदार रेसिपी है, क्यों आप लोग नहीं वॉच कर रहे हैं मुझे नहीं समझ में आ रहा है। जब आप लोग सपोर्ट करेंगे चैनल को तो ही मैं मुझे मोटिवेशन होगी और नए नए वीडियोस में बना पाऊँगी। तो मैंने देखिए वन कप या फिर हंड्रेड ग्राम्स ऑफ हरी मूंग मूंग यानी मूंग मैंने ऐड कर लिया है, मैंने भिगोया नहीं है, अगर आप चाहे तो भिगो के भी ऐड कर सकते हैं। और मैंने इसमें ऐड किया है 200 ग्राम्स ऑफ पोटैटोस यानी कि आलू मैंने बहुत छोटे भी नहीं बहुत बड़े भी नहीं, मीडियम साइज़ चॉप करके इसमें ऐड कर लिया है। अब हम इसको भी भूनेंगे। और अब ऐड कर रही हूँ टू टेबल स्पून सॉल्ट।
और सॉल्ट आप आपके टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर लेना। तो इसको हम थोड़ी देर भूनेंगे और अब मैं ऐड कर रही हूँ एक बंच या फिर एक मुट्ठी भर हरी मेथी, यानी कि मेथी की भाजी। इससे करी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। आप लोग रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट्स में बताना कि रेसिपी कैसी लगी है आपको। तो इसको हम भूनते हैं, तब तक हम उसी जार में और एक मसाला इसके लिए तैयार करेंगे। तो अब मैंने लिया है मीडियम साइज़ हाफ़ ऑनियन, या फिर आप मुट्ठी से इस तरह से पीसेस के हिसाब से लेंगे तो चार या फाइव हैंड आपको लेना पड़ेगा, या फिर मीडियम साइज़ हाफ़ कोकोनट आप ऐड कर सकते हैं। मैं ये टेन पीपल्स के लिए करी बना रही हूँ। अगर आप कम पीपल्स के लिए बना रहे हैं तो क्वांटिटी को कम कर लेना। तो इसी के साथ मैं लूँगी सेवन हंड्रेड ग्राम्स ऑफ टोमेटोज़। तो अब मैं इसमें थोड़े से टोमेटोज़ ऐड करके कोकोनट के साथ इसका एक पेस्ट बना लिया है। तो देखिए हमारा पेस्ट तैयार है और टोमेटोज़ जो है ग्राइंड करने के लिए बाकी हैं। तो जो हमारा मसाला देखिए कितने अच्छे से भुन रहा है, करी कितनी मज़ेदार लग रही है, आप लोग देख सकते हैं। वैसे ही बहुत टेस्टी बनती है ये रेसिपी, बैंगलोर स्टाइल मूंग आलू मेथी की भाजी का सालन। तो अब हम मैंने जो ग्राइंड किया था कोकोनट और टोमेटो का पेस्ट वो मैंने ऐड कर लिया है। तो इसी जार में जो टमाटोज़ हमने रिमेनिंग रखे हैं उसको भी ऐड करके उसका भी पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो देखिए ये टमाटोज़ जो है मैं ग्राइंड कर लेती हूँ। कीमे मटर की सब्ज़ी इतनी मज़ेदार रेसिपी मैंने अपलोड की हुई है, आप लोग क्यों वॉच नहीं कर रहे हैं मुझे समझ नहीं आ रहा। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सपोर्ट करिए, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक शेयर कीजिए। तो देखिए मैंने टोमेटोज़ का पेस्ट ऐड कर लिया है। अब मैं इसको मिक्स करूँगी और वाटर की कंसिस्टेंसी आप आपके टेस्ट के हिसाब से रखिए, मगर ज़्यादा वाटरी मत कीजिए करी को, ये थोड़ा थिक रहेगा तो ही मज़ेदार लगती है रेसिपी। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है और बहुत आसानी से बन जाती है, वन पॉट रेसिपी है ये। तो मैंने वाटर रिक्वायरमेंट के हिसाब से ऐड कर लिया है। सॉल्ट और रेड चिल्ली आप चेक कर लेना। और मैं इसको, मुझे थोड़ा थोड़ा सा सॉल्ट कम लगा था तो मैं थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। और एक मिक्स देने के बाद मैं इसको लिड लगाकर फोर विजिल्स के लिए बंद कर दूँगी। अगर आपका प्रेशर कुकर जो है पुराना हो तो आप फोर विजिल से उतार लीजिए, अगर नया हो तो फाइव विजिल्स के लिए भी छोड़ सकते हैं। तो मैं इसको फोर विजिल्स के लिए छोड़ रही हूँ। तो चलिए मिलते हैं फोर विजिल्स के बाद।
देखिए हमारी करी को जो है फोर विजिल्स आ चुके हैं और मैंने टेन मिनट्स का इसको दम दे दिया है। टेन मिनट्स मैंने इसको बंद ही रखा था। तो देखिए कितनी मज़ेदार लग रही है हमारी रेसिपी, हमारी करी। बैंगलोर स्टाइल आलू मूंग और मेथी की भाजी की करी बहुत ही मज़ेदार। इसको आप राइस के साथ, चपाती के साथ, डोसे के साथ, हर किस्म की रेसिपी के साथ आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसको ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं, डिनर लंच में भी बना सकते हैं। तो देखिए हमारी मज़ेदार मूंग आलू मेथी की भाजी का सालन बनकर तैयार है। बैंगलोर स्टाइल एकदम tasty, very simple easy recipe. So please like, share and subscribe to Nabisath kitchen and vlogs. Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।